महाराष्ट्र में जब जब गुवाहाटी का जिक्र होता है अचानक से सियासी पारा ऊपर चढ़ने लगता है और खास करके uddhav thackeray खेमे की अगर बात की जाए तो गुवाहाटी के नाम से ही uddhav thackeray खेमे में हड़कंप मचना शुरू हो जाता है। उन्हें क्योंकि जो uddhav thackeray की सत्ता गई है उसमें गुवाहाटी का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि गुवाहाटी में ही eknath shinde पहुंचे थे, वहां पर उन्होंने बगावत का बिगुल फूंका था 40 विधायकों के साथ में। इसकी वजह से गुवाहाटी का जिक्र होते ही uddhav thackeray खेमा बुरी तरीके से तिलमिला उठता है। और अब की बार uddhav thackeray खेमा नहीं बल्कि खुद uddhav thackeray बुरी तरीके से तिलमिलाए हुए हैं। आपको बता दें कि महाराष्ट्र के जो cm हैं eknath shinde, वो फिलहाल असम के गुवाहाटी दौरे पर हैं। वो कामाख्या देवी मंदिर पहुंचे अपने तमाम विधायकों के साथ में, जिन्होंने भी uddhav thackeray खेमे के खिलाफ में बगावत की थी। उनका उधर गुवाहाटी में पहुंचना, इधर uddhav thackeray की तरफ से हमलावर हो जाना, यानी कि uddhav thackeray घेरने चले थे eknath shinde को, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने सीधे तौर पर eknath shinde की तरफ से बैटिंग करते हुए uddhav thackeray की धज्जियां उड़ा करके रख दी हैं। हम इस वीडियो में समझेंगे कि कैसे uddhav thackeray गुवाहाटी के नाम पर बुरी तरीके से तिलमिलाए हुए हैं और कैसे सियासी पारा लगातार चढ़ता जा रहा है और bjp ने किस तरीके से uddhav thackeray को मुंहतोड़ जवाब दिया है। इसके अलावा एक और बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, मुझे लगता है कि उसको भी कवर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अभी eknath shinde को uddhav thackeray से बगावत किए हुए ज्यादा वक्त नहीं हुआ है, लेकिन जिस तरीके से मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से जो खबरें निकल कर सामने आ रही हैं उसके मुताबिक ये भी कहा जा रहा है कि eknath shinde के खिलाफ में उनके गुट में बगावत शुरू हो चुकी है। और ये जो बगावत की खबर है ये भी eknath shinde के गुवाहाटी दौरे से ही निकल करके सामने आ रही है। किन नेताओं ने eknath shinde के खिलाफ में बगावत की है और इस खबर में कितनी सच्चाई है या फिर मीडिया के द्वारा, लिब्रांडू गैंग के द्वारा ये फैलाया जा रहा महज एक प्रोपेगेंडा है, इसको हम टटोलने की कोशिश करेंगे और इन दोनों ही खबरों का हम राजनीतिक पोस्टमार्टम करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़े उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं uddhav thackeray ने जिस तरीके से eknath shinde को घेरने की कोशिश की और एक बार फिर से किसानों को वो बीच में लेकर के आए और फिर bjp की तरफ से क्या मुंहतोड़ जवाब दिया गया। eknath shinde जैसे ही गुवाहाटी पहुंचते हैं, shiv sena के नेता uddhav thackeray एक जनसभा का आयोजन करते हैं जिसमें वो किसानों के मुद्दों को उठाने की बात करते हैं। एक जनसभा को संबोधित करते हुए uddhav thackeray ने कहा कि इधर किसान परेशान हैं, महाराष्ट्र के तमाम इलाकों में किसानों को बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है, लेकिन eknath shinde तो दौरा करने में व्यस्त हैं। एकनाथ शिंदे कामाख्या देवी मंदिर के जो है दर्शन करने के लिए पहुंचे हैं अपने तमाम नेताओं के साथ में। तो उन्होंने कहा कि एकनाथ शिंदे को महाराष्ट्र के किसानों की बिल्कुल भी नहीं पड़ी है और यहां भी बोल गए कि एकनाथ शिंदे आशीर्वाद तो लेना चाहते हैं बाला साहेब ठाकरे का, लेकिन जाते हैं प्रधानमंत्री narendra modi की शरण में। यानी कि उनका यह कहना है कि बाला साहेब के नाम का इस्तेमाल करके वो चुनाव लड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों की जो सहानुभूति है वो बटोरने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन भागते हैं प्रधानमंत्री narendra modi के पास में दिल्ली में। जैसे ही उद्धव की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया जाता है, गुवाहाटी दौरे को क्रिटिसाइज करने की कोशिश की जाती है, उधर से तुरंत भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता और युवा नेता मोहित कंबोज ने बहुत बड़ा प्रहार किया है uddhav thackeray के खिलाफ में। उन्होंने कहा है कि जिस नेता को यहां तक नहीं पता कि उसकी पार्टी के विधायक कब उसका साथ छोड़ने वाले हैं, जिस नेता को यहां तक नहीं पता कि उसकी पार्टी के विधायकों का जो नंबर है वो अचानक से कम हो जाता है, जिसे यह नहीं पता कि उसकी पार्टी में आखिरकार बगावत के सुर कौन अपना रहा है, वो अगर दूसरे दलों पर टीका टिप्पणी ना ही करे तो ज्यादा बेहतर होगा। यानी कि उनका सीधे तौर पर कहना है कि एकनाथ शिंदे के गुवाहाटी दौरे पर वो ज्यादा ध्यान ना दें, उसे क्रिटिसाइज करने में अपना वक्त जाया ना करें, वो इस पर ध्यान दें कि उनकी पार्टी में जो बगावत अभी भी थमी नहीं है, उनके और भी नेता इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं, उनके और भी नेता एकनाथ शिंदे गुट का दामन थामने के लिए तैयार हैं, उन्हें उस पर ध्यान देने की जरूरत है, ना कि एकनाथ शिंदे के जो है दौरे को लेकर के। और फर्जी जो वो बयानबाजी कर रहे हैं किसानों के बीच में, जो वो कह रहे हैं कि किसानों का भविष्य खतरे में है और एकनाथ शिंदे किसानों के हित के बारे में नहीं सोच रहे हैं, मुझे लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि पिछले ढाई साल से uddhav thackeray सत्ता पर काबिज थे, तब उन्हें किसानों की याद नहीं आई, तब वो उनके संरक्षण में खड़े थे जो महाराष्ट्र में खुलेआम वसूली कर रहे थे। लेकिन आज जब एकनाथ शिंदे सरकार डेवलपमेंट का काम कर रही है, तब उन्हें एकनाथ शिंदे का गुवाहाटी दौरा और भी तमाम चीजें समझ में आ रही हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि बाला साहेब के नाम का इस्तेमाल किए जाने का जो जिक्र कर रहे हैं uddhav thackeray, मुझे लगता है कि अब उन्हें यह शोभा नहीं देता है, क्योंकि वो बाला साहेब की विचारधारा को ढाई साल पहले ही कुचल चुके हैं और अपनी नैतिकता को खूंटी पर टांग चुके हैं। और अभी राहुल गांधी के साथ में भी उन्होंने शामिल होकर के आदित्य ठाकरे ने यह साबित कर दिया है कि अब उनकी विचारधारा पूरी तरीके से बदल चुकी है। इसके अलावा हम रुख कर लेते हैं अगली बड़ी खबर का, वो भी गुवाहाटी से ही निकल करके सामने आ रही है। आपको बता दें कि एकनाथ शिंदे गुवाहाटी पहुंचे अपने दल बल के साथ में, अपने तमाम विधायकों के साथ में, लेकिन इस बीच मीडिया के हवाले से एक जो खबर आ रही है, हो सकता है वो एकनाथ शिंदे की चिंता बढ़ा दे। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि एकनाथ शिंदे तमाम विधायकों के साथ में वहां पर पहुंचे हैं, लेकिन उनमें से छह विधायक एकनाथ शिंदे के साथ में गुवाहाटी कामाख्या देवी मंदिर जो है पूजा करने के लिए, उनके दर्शन करने के लिए नहीं पहुंचे हैं। उनके वहां पर न पहुंचने की वजह बताई जा रही है कि वो एकनाथ शिंदे से और भारतीय जनता पार्टी से खासा नाराज हैं, क्योंकि उन्हें इस नई नवेली सरकार में मंत्रिमंडल नहीं दिया गया, मंत्री पद नहीं दिया गया। वो अपने आप को योग्य समझते थे, लेकिन एकनाथ शिंदे की तरफ से उन्हें मंत्री पद ऑफर नहीं किया गया, इसकी वजह से वो खासा नाराज हैं। इसलिए ये छह विधायक, हालांकि इनका नाम का कोई भी जिक्र नहीं किया गया है मीडिया रिपोर्ट्स में, लेकिन ये दावा किया जा रहा है कि ये छह के छह विधायक एकनाथ शिंदे से काफी ज्यादा नाराज हैं, जिसकी वजह से वो इस दौरे पर एकनाथ शिंदे के साथ में शामिल नहीं हुए हैं। तो जो ये खबर है, अगर इसमें रत्ती भर भी सच्चाई है तो मुझे लगता है कि एकनाथ शिंदे को इस पर गौर फरमाने की जरूरत है, क्योंकि अभी-अभी वो बगावत करके खुद मुख्यमंत्री बने हैं और अचानक से अगर उनके गुट में बगावत होती है तो ये स्थिति जो है आगामी बीएमसी चुनाव के लिए भी और जो आगे आने वाले विधानसभा चुनाव में भी हैं, जो वो भारतीय जनता पार्टी के साथ में गठजोड़ करके चुनाव लड़ेंगे, उसके लिए कतई ठीक नहीं है। हालांकि एकनाथ शिंदे गुट की तरफ से बड़ा पलटवार करते हुए ये कहा गया है कि जिस तरीके की ये खबरें सोशल मीडिया पर तैर रही हैं उनमें कोई भी सच्चाई नहीं है। जो छह विधायक कामाख्या देवी मंदिर नहीं पहुंचे हैं पूजा दर्शन के लिए, पूजा अर्चना के लिए, उन्हें दरअसल व्यक्तिगत तौर पर काम था जिसकी वजह से वो आने में असमर्थ थे। और जो मंत्रिमंडल की बात कही जा रही है कि मंत्री पद नहीं मिला इसकी वजह से वो परेशान है, तो इस पर भी बाकायदा सफाई देते हुए शिंदे सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि हर क्योंकि उनके साथ में 40 विधायक थे, भारतीय जनता पार्टी के भी तमाम विधायक थे, सारे विधायकों को तो मंत्री नहीं बनाया जा सकता, उसमें से योग्य से में योग्य में से भी ज्यादा योग्य कौन है उस बेसिस पर मंत्रिमंडल का जो है वितरण किया गया है, उस बेसिस पर इसका विस्तार किया गया है। लेकिन अभी एक और मंत्रिमंडल विस्तार होना है, हो सकता है अगर ये विधायक नाराज भी होंगे तो उनकी नाराजगी को वहां पर सॉर्ट आउट किया जा सके, उन तमाम विधायकों को दूसरे पोर्टफोलियो देकर के मामला संभाला जा सकता है। तो कुल मिलाकर के जो ये बगावत की खबर है इसे लेकर के एकनाथ शिंदे की तरफ से बड़ा पलटवार किया गया है कि ऐसी अफवाहों पर भरोसा न करें। और uddhav thackeray घिरने तो चले थे भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री narendra modi और एकनाथ शिंदे को, लेकिन अपनी ही फजीहत करवा बैठे। बहरहाल इन दोनों ही मुद्दों को लेकर के आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े मुद्दे के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।